Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Rajasthan learner hub. Friends, आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जो आज एग्जाम हुआ था R S S M R S M S S B board का इन्वेस्टिगेटर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का जो पेपर था 27 दिसंबर 2020 को, तो उसका जो पेपर पूछा गया उसकी आंसर की का सॉल्यूशन इस वीडियो में करेंगे, उसके आंसर्स अपन जानेंगे इस वीडियो में। एंड फ्रेंड्स, अगर आप पटवार एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं पटवार एग्जाम की, तो उसके वो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है। इन क्वेश्चंस को आप ज़रूर देखें कि आपको जब आपका एग्जाम अब होने वाला है तो आपको एक लेवल पता लगेगा कि बोर्ड किस प्रकार से क्वेश्चंस पूछ रहा है और किस लेवल तक क्वेश्चंस पूछने की उन्होंने कि पूछे हैं कि किस लेवल का पेपर आ सकता है। तो फ्रेंड्स आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन, वाद्य यंत्र टामक राजस्थान के किस सांस्कृतिक क्षेत्र से संबंधित है? जो टामक है वाद्य यंत्र वह राजस्थान के किस सांस्कृतिक क्षेत्र से संबंधित है? तो इसका आंसर होगा मेवात भरतपुर। इसका आंसर होगा Mewat Bharatpur. And next question पूछा गया है, रणकपुर मंदिर प्रसिद्ध पर्यटक स्थल कहाँ स्थित है? जो रणकपुर प्रसिद्ध मंदिर है, पर्यटक स्थल है, जिसका संबंध किससे है? तो इसका संबंध होगा जैन धर्म से। एंड फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस के जो आंसर लगे हुए हैं तो हो सकता है ये गलत आंसर हो, ये अपन को जो पेपर मिला है तो उसमें आंसर पहले से लगे हुए हैं किसी कैंडिडेट के, तो आप इन क्वेश्चन जो टिक लगे हुए आंसर्स है तो उनको आप सही नहीं माने, हो सकता है गलत भी हो। तो आइए फ्रेंड्स आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, जयपुर के अल्बर्ट हॉल का उद्घाटन किसके शासनकाल में हुआ? तो जयपुर के अल्बर्ट हॉल का उद्घाटन हुआ था महाराजा राम सिंह द्वितीय के काल में। महाराजा राम सिंह द्वितीय के काल में हुआ था और कब हुआ था? अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में। अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में वास्तुकार कर्नल एस जैकब, रामनिवास बाग जयपुर में स्थित है और, और वास्तुकार कर्नल एस जैकब के समय इसका उद्घाटन हुआ था। एंड फ्रेंड्स, इंग्लैंड में इंडिया हाउस की स्थापना किस किसने की? इंग्लैंड में इंडिया हाउस की स्थापना की श्यामजी कृष्ण वर्मा ने 1905 ईस्वी में की है और इंग्लैंड लंदन में इसकी स्थापना की गई थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर का महाराजा कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर का महाराजा था तख्त सिंह। कौन था? Maharaja Takht Singh. And next question है हालरो। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से किसने तरुण राजस्थान एवं डेली हेराल्ड समाचार पत्रों के माध्यम से सीकर के किसानों की समस्याओं को प्रचारित किया? तो इसका आंसर होगा Ramnarayan Chaudhary. And next question है क्वेश्चन नंबर 107, किस अभिलेख में चौहानों को वत्स गोत्र का ब्राह्मण कहा गया है? तो जो को, जो अभिलेख, ये अभिलेख कौन सा है जिसमें चौहानों को वत्स गोत्र का ब्राह्मण कहा गया है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा बिजोलिया का अभिलेख। बिजोलिया का अभिलेख में चौहानों को वत्स गोत्र का ब्राह्मण कहा गया है।
एंड फ्रेंड्स बिजोलिया शिलालेख, जो बिजोलिया शिलालेख था इसकी स्थापना 1170 ईस्वी के अंदर की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजमेर के किस चौहान शासक ने शासक बनने के लिए अपने पिता की हत्या की? तो इसका आंसर होगा जगदेव। जगदेव ने हत्या की थी अर्णोराज की। किसकी हत्या की थी? अपने पिता अर्णोराज की हत्या की थी जगदेव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 109, खानवा युद्ध में सांगा के घायल होने पर नेतृत्व किसने संभाला? तो खान, खानवा का जो युद्ध था उसमें नेतृत्व किसने संभाला जब सांगा, महाराणा सांगा घायल हो चुके थे? तो उस समय वो नेतृत्व संभाला झाला अज्जा ने। झाला अज्जा ने इनका नेतृत्व संभाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप की छतरी कहाँ स्थित है? तो महाराणा प्रताप की छतरी है बांडोली में। और ये कितने खंभों की छतरी है? 8 खंभों की छतरी बांडोली में है महाराणा प्रताप की। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 111, निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक कौन है? निरंजनी, निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो इसका आंसर होगा संत हरिदास। संत हरिदास इसका आंसर होगा। संत हरिदास निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक है और थे, निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 112, राजस्थान का कौन सा क्षेत्र थेवा कला के लिए विख्यात है? राजस्थान का क्षेत्र है जो प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ है थेवा कला के लिए फेमस है और थेवा कला जो वहाँ की प्रसिद्ध है वो प्रतापगढ़ की फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 113, निम्नलिखित में से कौन सी कृति की रचना सूर्यमल मिश्रण ने के द्वारा की गई थी? तो वीर सतसई, वीर सतसई की रचना सूर्यमल मिश्रण के द्वारा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 114, दादू दयाल के निधन के पश्चात दादूबंद का उत्तराधिकारी किसे घोषित किया गया है, किसे नियुक्त किया गया था? तो दादू दयाल के पश्चात उनका उत्तराधिकारी गरीबदास जी को, इनके जो दादू दयाल जी के जो बेटे थे, बेटे थे उनको नियुक्त किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 115, निम्नलिखित में से कौन सा चित्रकार बीकानेर चित्रकला शैली से संबंधित नहीं है? तो बीकानेर चित्रकला शैली से संबंधित नहीं है वह है मनोहर। मनोहर इन शैली से संबंधित नहीं है, तो ये फिर किस शैली से संबंधित है? तो ये उदयपुर शैली से संबंधित है मनोहर। मनोहर उदयपुर शैली के एक प्रमुख कलाकार हैं। और उदयपुर शैली में कौन-कौन प्रमुख कलाकार हैं? उदयपुर शैली के प्रमुख चार कलाकार हैं। चार कलाकारों में कौन-कौन है? उमरा, साहिबदीन, मनोहर और कृपाराम। ये प्रमुख चार कलाकार उदयपुर शैली में है। तो बीकानेर शैली से संबंधित रुकनुद्दीन, अली रजा और शाह मोहम्मद है। तो इसका आंसर होगा बी, मनोहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 116, हमीर रट, हमीर हट के लेखक थे। हमीर हट के लेखक है चंद्रशेखर। इसका आंसर होगा बी, चंद्रशेखर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हालरो। हालरो कहाँ पहना जाता है, कौन पहनती है? तो हालरो इसका आंसर होगा महिलाओं द्वारा गले पर पहने जाने, जाने वाला है एक आभूषण है हालरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 118, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर जयपुर जिले में नहीं है? तो जयपुर जिले में जो मंदिर नहीं है वह गलता तीर्थ जयपुर में है, ताड़केश्वर मंदिर जयपुर में है, जगत शिरोमणि जयपुर में है। तो फिर कौन सा मंदिर जयपुर में नहीं है? सात सहेलियों का मंदिर, यह है झालरापाटन, जाल, जालोर, झालरापाटन झालावाड़ में ये मंदिर स्थित है और ये है नागर शैली का मंदिर है। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यटन स्थल अलवर जिले में नहीं है? तो पर्यटन स्थल कौन सा अलवर जिले में नहीं है? आभानेरी दौसा में स्थित है, यह है अलवर में नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मत्स्य संघ का उद्घाटन कब हुआ? तो मत्स्य संघ का उद्घाटन हुआ 18 मार्च 1948 को। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन 121 है, स्वतंत्रता पूर्व भीलवाड़ा में महिला आश्रम की स्थापना किसने की? तो महिला आश्रम की स्थापना की थी नारायणी देवी वर्मा ने की थी स्वतंत्रता पूर्व भीलवाड़ा में। एंड इस क्वेश्चन नंबर 122 पूछा गया है, राजस्थान के प्रसिद्ध लेखक दयालदास को संरक्षण देने वाले शासक कौन है? तो दयालदास को संरक्षण देने वाले शासक है महाराजा रतन सिंह। इसका आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी के सिवाना किले को जीतकर उसका नाम क्या रखा गया? तो अलाउद्दीन का जो किला था, खिल, अलाउद्दीन खिलजी का जो सिवाना का किला था उसको जीतकर खैराबाद नाम रखा गया था अलाउद्दीन खिलजी ने। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में मुगल और मेवाड़ के मध्य चित्तौड़गढ़ की संधि हुई? तो ये हुई थी जहांगीर और जहांगीर के मध्य हुई थी, मेवाड़ के महाराणा जहांगीर और मुगल, मुगलों के तो थे ये जहांगीर थे और मेवाड़ के महाराणा थे अमर सिंह। तो जहांगीर और अमर सिंह के मध्य ये संधि हुई थी, चित्तौड़ की संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महामारू मंदिर वास्तुशैली के संरक्षक कौन है? तो महामारू मंदिर निर्माण वास्तुशैली के संरक्षक है गुर्जर प्रतिहार शासक है। और ये जो महामारू मंदिर है इस ये है नागर शैली का मंदिर है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, पूछा गया था बेणेश्वर तीन नदियों पर स्थित है। जो बेणेश्वर है वो तीन नदियों के संगम पर स्थित है। तो निम्नलिखित में से कौन सी नदी इसके अंतर्गत नहीं है? तो जो बेणेश्वर संगम है वो माही, माही, सोम और जाखम, ये तीनों नदियों का संगम है। बेणेश्वर डूंगरपुर के आसपुर जी, आसपुर में है, डूंगरपुर जिले का आसपुर एक तहसील है, तो वहाँ पर यह संगम बनता है इन तीनों नदियों से मिलकर। तो बनास नदी इसका आंसर नहीं होगा, बनास नदी इसका सही आंसर होगा, जो इस यह संगम के अंतर्गत नहीं आती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Banas, option number D. Question number one twenty seven, वर्तमान में निम्नलिखित में से राजस्थान के कौन से जिले राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर में सम्मिलित है? तो इसका आंसर होगा अलवर एवं भरतपुर। एनसीआर में अलवर एवं भरतपुर सम्मिलित है। तो पहले ओनली अलवर ही था और 2013 के बाद से भरतपुर को भी सम्मिलित कर लिया गया है एनसीआर क्षेत्र में। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 128, मरुस्थलीय वनस्पतियाँ किस नाम से जानी जाती है? तो मरुस्थलीय वनस्पतियाँ जेरोफाइट के नाम से जानी जाती है, जेरोफाइट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है 129, निम्नलिखित में से कौन सा जिला शुष्क मैदानी कृषि जलवायु प्रदेश का भाग नहीं है? तो कौन सा जिला शुष्क मैदानी कृषि जलवायु प्रदेश का भाग नहीं है? तो इसका आंसर होगा पाली। शुष्क मैदानी कृषि जलवायु प्रदेश का भाग नहीं है, पाली इसका आंसर होगा। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है 130, जैसलमेर में किस प्रकार के बालू का स्तूप पाए जाते हैं? तो जैसलमेर में किस प्रकार के बालू का स्तूप पाए जाते हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? जो अब देखते हैं फ्रेंड्स, इसमें जो अनुप्रस्थ बालू का स्तूप है, अनुप्रस्थ बालू का स्तूप है पूगल, बीकानेर, रावतसर, सूरतगढ़, चुरू और झुंझुनू में पाए जाते हैं और दक्षिणी राजस्थान में पाए जाते हैं। जबकि बरखान कहाँ पाए जाते हैं? बालेरी, चुरू, जैसलमेर, लूणकरणसर, सूरतगढ़, तो इस इनमें पाए जाते हैं। और जैसलमेर में थोड़े बहुत पाए जा, पाए जाते हैं बरखान, और मैक्सिमम चुरू, लूणकरणसर और सूरतगढ़ में पाए जाते हैं और ओसिया में भी थोड़े बहुत ये पाए जाते हैं। और जो परवलयिक है, परवलयिक है वो जैसलमेर में नहीं पाए जाते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा अनुदैर्ध्य। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा अनुदैर्ध्य। ये अनुदैर्ध्य रेखीय बालू का स्तूप है जो वायु के समकोण पर बनते हैं, वायु के समकोण पर बनते हैं और मुख्यतः पवनानुवर्ती होते हैं। तो ये अनुदैर्ध्य जैसलमेर में पाए जाते हैं बालू का स्तूप। नेक्स्ट क्वेश्चन है 131, राजस्थान का बाकली बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो बाकली बांध बना हुआ है सुकड़ी नदी पर, सुकड़ी नदी जालोर के अंदर बना हुआ है बाकली बांध। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 132, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य जंगली मुर्गे के लिए फेमस है? तो कौन सा अभ्यारण्य जंगली मुर्गे के लिए फेमस है? तो इसका आंसर होगा माउंट आबू। इसका सही आंसर क्या होगा? माउंट आबू। नेक्स्ट क्वेश्चन है 133, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है और ओजोन की जो माप, मोटाई मापी जाती है वह डॉब्सन इकाई से मापी जाती है और ये समताप मंडल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 134, राजस्थान के कालकाजी और काबला किस खनिज के लिए भंडार है? तो कालकाजी और काबला जालोर में स्थित है और जालोर सिटी ग्रेनाइट के लिए फेमस है। तो कालकाजी और काबला ग्रेनाइट खनिज के लिए फेमस है, वहाँ इनके खनिज ग्रेनाइट के भंडार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 135, निम्नलिखित में से कौन सी भेड़ अधिक ऊन उत्पादन के लिए विख्यात है? तो जैसलमेरी भेड़ है वह अधिक उत्पादन के लिए विख्यात है, जबकि चोखला भेड़ है वह है सर्वश्रेष्ठ प्रकार का ऊन देती है। तो सर्वश्रेष्ठ ऊन के लिए तो चोखला और सबसे अधिक उत्पादन के लिए जैसलमेरी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 136, टाका और खड़ीन के प्रकार है। तो टाका और खड़ीन क्या है? तो टाका और खड़ीन एक प्रकार के परंपरागत जल संरक्षण संरचनाएं हैं। तो इसका आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है one thirty seven, one thirty seven है राजस्थान में सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो राजस्थान का सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? रणथंभौर। यह है सवाई रणथंभौर भरतपुर के अंदर ही स्थित है।
सॉरी फ्रेंड्स, रणथंभौर भरत भरतपुर में नहीं है, ये सवाई माधोपुर में है। रणथंभौर सवाई माधोपुर में स्थित है और एक नवंबर 1980 को यह घोषित किया गया था। कब घोषित किया गया था? एक नवंबर 1980 को यह राजस्थान का सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था और यह रणथंभौर में स्थित है। और राजस्थान में सर्वप्रथम बाघ परियोजना भी स्थापित की गई थी और वह की गई थी उन्नीस सौ तिहत्तर के अंदर रणथंभौर सवाई माधोपुर में, भरतपुर के अंदर केवलादेव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 138, राजस्थान का प्रथम पारिस्थितिकी मित्र संभाग कौन सा है? तो राजस्थान में जो प्रथम पारिस्थितिकी जोन है, प्रथम पारिस्थितिकी जोन है वह माउंट आबू के अंदर है। कहाँ स्थित है? माउंट आबू के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 139, राजस्थान राज्य की पहली रेल आगरा फोर्ट कहाँ तक प्रारंभ हुई? तो राजस्थान राज्य की पहली रेल आगरा फोर्ट है वह बांध आगरा फोर्ट वह जो स्टार्ट हुई थी वह आगरा फोर्ट से बांदीकुई, आगरा फोर्ट से बांदीकुई अठारह सौ चौहत्तर में स्टार्ट की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 140, राजस्थान के किस जिले में सागवान पाया जाता है? तो राजस्थान में जो सागवान के पेड़ पाए जाते हैं वे दक्षिणी राजस्थान में पाए जाते हैं। दक्षिणी राजस्थान में बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, प्रतापगढ़, सिरोही इनमें पाए जाते हैं, जबकि सबसे ज़्यादा जो वन है वह बांसवाड़ा में पाए जाते हैं। तो यहाँ उदयपुर भी है, तो इसका सही आंसर होगा बांसवाड़ा, क्योंकि बांसवाड़ा में सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं। Option B is right. Next question है 141, राजस्थान के किस प्रदेश में एंटीसोल समूह की मृदा पाई जाती है? तो राजस्थान में जो एंटीसोल्स की मृदा है वह पश्चिमी राजस्थान में पाई जाती है। तो इसका सही आंसर होगा फ्रेंड्स पश्चिमी राजस्थान में एंटीसोल समूह की मृदा पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्दी की ऋतु में होने वाली वर्षा क्या कहलाती है? तो सर्दी की ऋतु में होने वाली वर्षा माउट कहलाती है, जो भूमध्य सागर से राजस्थान में भारत में प्रवेश करती है और ये ठंडी हवाओं के कारण राजस्थान में वर्षा कराती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला बीसलपुर परियोजना के से सीधे लाभ प्राप्त नहीं कर रहा है? तो इसका सही आंसर होगा सवाई माधोपुर। अजमेर, टोंक और जयपुर ये लाभ प्राप्त कर रहे हैं, जबकि सवाई माधोपुर यहाँ से लाभ प्राप्त नहीं कर रहा है। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ चौवालीस, क्वेश्चन क्या है? राजस्थान में पुष्टिकर का संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से है? तो राजस्थान में पुष्टिकर का संबंध है वह है जल संरक्षण ही एक प्रकार से योजना है, तो इससे संबंधित है पुष्टिकर का संबंध। किससे संबंधित है? जल संरक्षण से संबंधित है पुष्टिकर का संबंध। यह जोधपुर जिले के अंदर स्थित है। कोऑपरेटिव सोसाइटी एक प्रकार से पुष्टिकर। क्या है पुष्टिकर? एक प्रकार से कोऑपरेटिव सोसाइटी स्थित है जोधपुर में और जल संरक्षण से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 145, राजस्थान में केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर अवस्थित है? भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? अविका नगर टोंक में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 146, मंगला तेल क्षेत्र किस जिले में स्थित है? मंगला तेल क्षेत्र है वह बाड़मेर क्षेत्र में स्थित है, जालो सांचौर बेसिन में। जो सांचौर बेसिन है वह बाड़मेर में स्थित है मंगला तेल। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा।
एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरावली वृक्षारोपण परियोजना किस वर्ष में आरंभ की गई थी? तो इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ बानवे और वित्तीय वर्ष था उन्नीस सौ बानवे और तिरानवे। तो इसका राइट आंसर तो उन्नीस सौ बानवे ही होगा। एक अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को स्थापना की गई थी इसकी और जो परियोजना स्थापित की गई उसमें दस जिले इसके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन फोर्टी एट, डबोक हवाई अड्डा राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो डबोक हवाई अड्डा है वह राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित है। महाराणा प्रताप हवाई अड्डा है, यह उदयपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन फोर्टी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सी समवर्षा रेखा राजस्थान को दो भागों में बांटती है? तो फ्रेंड्स ये राजस्थान का जो मैप है तो इसमें दो भागों में बांटती है पचास सेंटीमीटर की वर्षा रेखा। Option D is right answer. निम्नलिखित मृदाओं में से कौन सी मृदा पश्चिमी राजस्थान में विशेषतः पाई जाती है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा एरिडोसोल्स। इसका राइट आंसर क्या होगा? एरिडोसोल्स विशिष्टतः पश्चिमी राजस्थान में। तो फ्रेंड्स अगर विशिष्टतः पूछा जाता है तो पश्चिमी राजस्थान में ही होगा इसका आंसर एरिडोसोल्स, क्योंकि एंटीसोल्स मृदा भी पश्चिमी राजस्थान में ही पाई जाती है, लेकिन एरिडोसोल्स के कंपैरिजन में यह कम पाई जाती है। और वर्टिसोल कहाँ पाई जाती है? यह हाड़ौती क्षेत्र में पाई जाती है और अल्फीसोल्स है वो पूर्वी राजस्थान में पाई जाती है। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चंस थे राजस्थान से संबंधित आज के एग्जाम में पूछे हुए इन्वेस्टिगेटर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का जो RSSB बोर्ड के द्वारा पूछा गया है। तो ये क्वेश्चंस आपके लिए सहायक सिद्ध हो सकते हैं। एंड वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर करें। Okay friends, thanks.